सुप्रभात प्यारे बच्चों, चलिए आज का हिंदी का कार्य आरंभ करते हैं। ये आपकी व्याकरण चेतना बुक है, ठीक है। इसमें आज हम आपका पाठ ग्यारह, जिसका नाम है पर्यायवाची शब्द, ठीक है, वो हम आज पढ़ते हैं। ध्यान से सब बच्चे पढ़ेंगे। देखिए, कुछ शब्द आपस में समान अर्थ देते हैं, इन्हें पर्यायवाची शब्द कहते हैं, ठीक है। ध्यान से, जिन शब्दों का आपस में मतलब समान अर्थ होता है, एक शब्द है उसके समान शब्द अर्थ उसका अगर होता है तो वो पर्यायवाची शब्द है। अब देखिए यहाँ पे आपको एक घर की पिक्चर दिखाई दे रही है ना, तो ये घर है। अब घर को हम और क्या बोल सकते हैं? गृह, सदन, निकेतन, इनका मतलब घर ही होगा। देखिए उसके बाद क्या है? सूरज, सूरज, रवि, सूर्य, भानु, ठीक है। सूरज के और कौन कौन से नाम हैं? ये सारे नाम सूरज के ही हैं। अगर हम इन नामों से भी बुलाएंगे तो उसका मतलब भी सूरज ही होगा। आप देखिए हाथी, हाथी के पर्यायवाची शब्द गज, कुंजर, मतंग। उसके बाद नाव, नाव के पर्यायवाची शब्द नौका, डोंगी और तरणी, ठीक है। निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द याद करो, ठीक है। यहाँ पे शब्द लिखे हैं और यहाँ पे इनके पर्यायवाची सब बच्चे ध्यान से देखेंगे। अब देखिए पहला शब्द है दिन, दिन के पर्यायवाची शब्द दिवस, वार, वासर। उसके बाद है घर, गृह, सदन, भवन। उसके बाद फूल, पुष्प, कुसुम, सुमन और प्रसून, ठीक है। उसके बाद हमारा अगला शब्द है लड़की। लड़की के पर्यायवाची शब्द हैं बालिका, बाला, बच्ची। उसके बाद है पर्वत, पर्वत के पर्यायवाची शब्द पहाड़, गिरी, शैल। उसके बाद है चांद, चांद के पर्यायवाची शब्द चंद्रमा, सोम, शशि और मयंक। आदमी, आदमी के पर्यायवाची शब्द नर, मनुष्य, पुरुष, मानव। के बाद जल, नीर, वारी, अंबु, सलिल, पानी। उसके बाद पक्षी, पंछी, खग, विहग। उसके बाद है माता, माता के पर्यायवाची शब्द जननी, माँ, अम्बा। उसके बाद सुबह, सवेरा, प्रातः, भोर। उसके बाद है आँख, नयन, नेत्र, लोचन। वृक्ष, पेड़, तरु, पादप। हाथी शब्द है गज, कुंजर और गजेंद्र। उसके बाद पुत्र शब्द है सुत, आत्मज और बेटा। उसके बाद है कमल, पंकज, सरोज और जलज। उसके बाद है लक्ष्मी, रमा, कमला और इंदिरा। पृथ्वी, भू, भूमि और वसुंधरा। उसके बाद है आकाश, नभ, गगन और अंबर। उसके बाद है मोर, मयूर और नीलकंठी। उसके बाद है गाय, गौ, धेनु और सुरभि। उसके बाद शब्द है राजा, नृप, नरेश और भूपति। उसके बाद हमारा शब्द है सांप। सांप के पर्यायवाची शब्द सर्प, भुजंग और नाग, ठीक है। ये सारे हमने पर्यायवाची शब्द पढ़े हैं, यानी कि एक हमारे पास शब्द है और उसके अर्थ जैसे बालिका, मतलब इनके सबके अर्थ ही ये होते हैं, ठीक है। तो सब बच्चे इस चैप्टर की अच्छे से रीडिंग करेंगे और इनको लर्न भी करेंगे। Thank you and have a nice.